नमस्कार विद्यार्थियों, कैसे हो आप सभी मित्रों। कल हमने चर्चा की थी पार्ट छः की NCERT बुक पार्ट नंबर एक की। आज हम उसी क्रम में पार्ट नंबर दो की चर्चा कर रहे हैं, जिसका नाम है ग्लोब। जिसका नाम क्या है? ग्लोब। और ग्लोब में भी क्या देखेंगे, एक अक्षांश और एक देशांतर, दो तरह की रेखाएं होती है, एक अक्षांश रेखाएं और एक देशांतर रेखा, इनकी चर्चा करेंगे। तो अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले। मैं पूरी आपको सिक्स क्लास की सभी विषयों की जो क्लासेज हैं वो मैं इस चैनल पर लगवाऊंगा, तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर लें और अपने मित्रों को शेयर करें। चलो भाई स्टार्ट करते हैं अपनी क्लास को। देखो भाई, पिछले अध्याय में आप पढ़ चुके हैं कि हमारी पृथ्वी, थोड़ा सा और जूम कर देता हूँ इसको, ये देखिए, पिछले अध्याय में आप पढ़ चुके हैं हमारी पृथ्वी गोलाकार नहीं है, यह उत्तर और दक्षिण ध्रुवों पर थोड़ी चपटी तो मध्य में मध्य में थोड़ी उभरी हुई है। अर्थात उत्तर और दक्षिण, अर्थात यहाँ पर और यहाँ पर ये कैसी है, थोड़ी सी चिपटी चपटी है इस दोनों स्थानों पर, क्योंकि यहाँ पर बीच में क्या है अभी बताएंगे कि बीच में क्या है, अक्ष है ये एक। क्या आप कल्पना कर सकते हैं कि ये कैसी दिखाई देती है? इस संबंध में ग्लोब जानकारी प्राप्त करने के लिए आप अपनी कक्षा में सावधानीपूर्वक ग्लोब को देखिए। इसका जानकारी कि पृथ्वी कैसी दिखाई देती है, ग्लोब कैसा दिखाई देता है, इसकी जानकारी के लिए आप अपनी कक्षा में, अपने विद्यालय में ग्लोब को ज़रूर देखिएगा। ग्लोब पृथ्वी का लघु रूप में एक वास्तविक प्रतिरूप है। कैसा रूप है? एक छोटा प्रतिरूप है। किसका? पृथ्वी का। देखिए भाई, ग्लोब भाई विभिन्न प्रकार के होते हैं। बड़े ग्लोब जो आसानी से एक स्थान से दूसरे स्थान पर नहीं ले जा सकते, भाई बड़ा आकार है तो एक स्थान पर ही रहेंगे, स्थायी होते हैं वो। और एक होता है पॉकेट में रखने योग्य छोटे ग्लोब, जो गुब्बारे जैसे ग्लोब, अर्थात गुब्बारा जैसा होता है ना, जैसे हमें कहीं ले जाना होता है तो उसकी हवा निकाल लेते हैं, जेब में रख लेते हैं। ऐसे ही जो ग्लोब है इसका भी गुब्बारा आता है, जिसको कहीं जाना है तो जेब में रख लीजिए, या कहीं उसका प्रयोग में लेना है, उपयोग में लेना है तो उसमें हवा भरकर उसका प्रयोग किया जा सकता है, जिसमें हवा भरी जा सकती है एवं आसानी से एक स्थान से दूसरे स्थान पर ले जाए जा सकते हैं। ग्लोब स्थिर नहीं होते भाई, उसे इसे इसी उसी प्रकार घुमाया जा सकता है जैसे कुमार का पहिया लट्टू घुमाता है। ग्लोब पर देशों, महाद्वीपों तथा महासागरों को उनके सही आकार में दिखाया जाता है। कौन सा महाद्वीप कहाँ है, कौन सा महासागर कहाँ है, ये सही हिसाब जो हिसाब से वहाँ दिखाया जाता है। पृथ्वी के समान किसी गोले पर किसी बिंदु की स्थिति का वर्णन करना कठिन है। अब प्रश्न ये उठता है कि इस इस पर किसी स्थान की स्थिति कैसे बताई जा सकती है, किस पर ग्लोब पर किसी स्थान की स्थिति कैसे बताई जा सकती है कि वह स्थान किस स्थान पर है, किस जगह पर है, किस आकृति में है, किस स्थिति में है। इसके लिए हमें कुछ बिंदुओं एवं रेखाओं के संदर्भ की आवश्यकता होती है। देखो भाई कौन सी है, आप देखो, आप देखेंगे कि एक सुई ग्लोब में झुकी हुई अवस्था में स्थित होती है, जिसे क्या कहा जाता है, अक्ष कहा जाता है। मैंने अभी आपको बताया ये ये स्थिति है, ये झुकी हुई अवस्था में है, तो इसे क्या कहा जाता है, बीच की स्थिति को अक्ष कहा जाता है। जैसे ग्लोब एक कील के माध्यम से टंगा हुआ है ना, ऐसी पृथ्वी अपने अक्ष पर झुकी हुई है।
ग्लोब पर दो बिंदु जिनसे होकर सुई गुजरती है, उत्तर और दक्षिण ध्रुव है। ग्लोब को इस सुई के चारों ओर पृथ्वी की भांति पश्चिम से पूर्व की दिशा, कौन सी दिशा में भाई साहब? पश्चिम से पूर्व की दिशा में घूमती है पृथ्वी को घुमाया जा सकता है, लेकिन याद रखें कि इन दोनों में एक अंतर है। पृथ्वी पर वास्तव में ऐसी कोई सुई नहीं होती है, ये अपने अक्ष पर चारों ओर घूमती है जो एक काल्पनिक रेखा है। कहने का तात्पर्य यह है कि ये जो ग्लोब है ये तो केवल उसका मॉडल है, तो इसमें तो कील के माध्यम से इसको बताया और कैसे घूमती है, ये पश्चिम से पूर्व की ओर घूमती है। कैसे घूमती है? पश्चिम से पूर्व की ओर घूमती है। लेकिन पृथ्वी तो एक काल्पनिक रेखा से है और जो अपने अक्ष पर झुकी हुई है, और वह पृथ्वी भी कैसे घूमती है? पश्चिम से पूर्व की दिशा की ओर घूमती है। एक अन्य काल्पनिक रेखा भी ग्लोब को दो बराबर भागों में बांटती है। कौन सी वो काल्पनिक रेखा है, इसकी चर्चा अगले प्रश्न पर करते हैं। देखो ये रहा, इसे क्या कहा जाता है भाई? विषुववृत्त कहा जाता है। दूसरी जो काल्पनिक रेखा है इसे क्या कहा जाता है? विषुववृत्त कहा जाता है। पृथ्वी के उत्तर में, पृथ्वी के उत्तर में स्थित आधे भाग को उत्तरी गोलार्ध तथा दक्षिणी वाले आधे भाग को दक्षिणी गोलार्ध कहा जाता है। ये दोनों बराबर के आधे भाग होते हैं, अर्थात ये, ये तो कौन सा भाग है? उत्तरी गोलार्ध है। कौन सा भाग है? ये उत्तरी गोलार्ध है। और ये कौन सा भाग है भाई? दक्षिणी गोलार्ध है। इस प्रकार ये आधा आधा विभाजन हो जाता है पृथ्वी का। ठीक, ये उत्तरी, उत्तरी गोलार्ध और ये कौन सा गोलार्ध? ये दक्षिणी गोलार्ध हो जाता है। इस प्रकार विषुवत वृत्त पृथ्वी पर एक काल्पनिक वृत्त बनाती है। कैसा वृत्त बनाती है? काल्पनिक वृत्त बनाती है। यह पृथ्वी पर विभिन्न स्थानों की स्थिति बताने का सबसे महत्वपूर्ण संदर्भ बिंदु है। विषुवत वृत्त से ध्रुवों तक स्थिति सभी समानांतर वृत्तों को अक्षांश रेखाएं कहते हैं। कौन सी रेखा कहते हैं भाई? ये जो रेखाएं चलती है ये कौन सी रेखाएं कहलाती हैं? अक्षांश रेखाएं कहलाती हैं। आगे देखें, विषुवत वृत्त, विषुवत वृत्त शून्य अंश अक्षांश को दर्शाती है। चूंकि विषुवत वृत्त से दोनों तरफ ध्रुवों के बीच की दूरी पृथ्वी के चारों ओर के वृत्त का एक चौथाई भाग इसका माप होता है। देखिए जैसे मैं आपको बता दूं, जैसे ये हमारी पूरी पृथ्वी है, ये एक रेखा ये है, एक रेखा ये है, तो भाई साहब देखो एक कोण तो यहाँ बन गया नब्बे डिग्री का, एक कोण यहाँ बन गया नब्बे डिग्री का, एक ये बन गया और ये कैसा बन गया ये, तो ऐसे चार चौथाई भागों में ये रेखाएं इसको बांट देती है हमारी पृथ्वी को। इसका माप तीन सौ साठ अंश का होता है, अर्थात पूरा जो चक्कर है वो कितने का है? तीन सौ साठ डिग्री का है, अर्थात एक बटे चार यानी नब्बे नब्बे अंश का है। कितने का है? नब्बे अंश का है। नब्बे डिग्री का कोण इधर बन गया, नब्बे का इधर बन गया, नब्बे का इधर बन गया। ऐसे ये जो ऊपर का जो हिस्सा है नब्बे डिग्री का वो तो क्या कहलाता है? उत्तरी अक्षांश, उत्तरी ध्रुव कहलाता है। और नीचे का जो हिस्सा है ये वाला, ये कौन सा कहलाता है? दक्षिणी अक्षांश ध्रुव कहलाता है। चलिए भाई, दोनों जो रेखाएं उत्तर और दक्षिण वाले ध्रुव हैं वो अक्षांश हैं, वो अक्ष वो क्या कहलाते हैं? ध्रुव कहलाते हैं। इसकी चर्चा पार्ट एक में की जा चुकी है।
भाई चैनल पसंद आ रहा है, क्लास पसंद आ रही है तो क्लास को लाइक करें, आप कमेंट्स करें ज़रूर कि आपको क्लास कैसी लगी है। देखिए आगे, इस प्रकार विषुवत वृत्त के वृत्त उत्तर की सभी समानांतर रेखाओं को उत्तरी अक्षांश कहा जाता है और विषुवत वृत्त के दक्षिणी स्थित सभी समानांतर रेखाओं को क्या कहा जाता है, दक्षिणी अक्षांश कहा जाता है। देखिए इधर बता दूं मैं ग्लोब को, ये जो तो ऊपर की जो रेखा है ये कौन से अक्षांश कहलाएंगी, उत्तरी अक्षांश कहलाएंगी। ये जो नीचे की जो रेखा है ये कौन से अक्षांश कहलाएंगी, ये दक्षिणी अक्षांश कहलाएंगी, ये मध्य की है ये। ठीक, समझ में आ गया होगा आपके। देखो आगे देखो क्या है, इसलिए प्रत्येक अक्षांश के मान के साथ उसकी दिशा यानी उत्तर या दक्षिण को भी लिखा जाता है। सामान्यतः इसे उत्तर या दक्षिण अक्षर से व्यक्त किया जाता है। उदाहरण के लिए महाराष्ट्र में चंद्रपुर, ब्राजील में बेलो हॉरिजॉन्ट दोनों एक अक्षांश 20 डिग्री अक्षांश पर स्थित है। अर्थात ये दोनों हैं वो कौन से अक्षांश पर स्थित है, 20 डिग्री अक्षांश पर स्थित हैं। लेकिन चंद्रपुर विषुवत वृत्त के 20 उत्तर में, उत्तर में बेलो हॉरिजॉन्टो विषुवत वृत्त के 20 दक्षिण में स्थित है। अर्थात दोनों एक तो उत्तर में है 20 डिग्री पर और एक कहाँ पर है, दक्षिण में है 20 डिग्री पर। इसलिए हम कह सकते हैं कि चंद्रपुर 20 डिग्री उत्तरी अक्षांश पर है। चंद्रपुर, चंद्रपुर कहाँ है, उत्तर दिशा में कौन सी डिग्री पर है, 20 डिग्री पर है। अब की है बेलो हॉरिजॉन्टे कौन से अक्षांश पर है, 20 डिग्री पर ही है, लेकिन वो कौन से अक्षांश पर है, दक्षिण। ये जो है बेलो ये तो उत्तरी अक्षांश पर है, ये कौन से अक्षांश पर है, दक्षिण स्थान पर है। होने को दोनों कौन से स्थान, कौन से डिग्री के कोण बनाते हैं, 20 डिग्री कोण बनाते हैं, लेकिन दिशा दोनों की अलग अलग है, एक ऊपर है एक नीचे है। चित्र 2.2 से स्पष्ट है कि जैसे जैसे हम विषुवत वृत्त से दूर जाते हैं अक्षांशों का आकार भी घटता जाता है। ठीक, आगे देखें भाई, महत्वपूर्ण अक्षांश समानांतर रेखाएं, कौन कौन सी महत्वपूर्ण समानांतर रेखाएं उनकी चर्चा कर। विषुवत वृत्त 0 डिग्री का बनाता है, उत्तरी ध्रुव मैंने आपको बता दी 90 डिग्री का ऊपर बनाता है, दक्षिण ध्रुव मैंने आपको बताया दक्षिण ध्रुव का बनाता है, नीचे 90 डिग्री का कोण बनाता है। अतिरिक्त चार महत्वपूर्ण अक्षांश समानांतर रेखाएं भी हैं। एक बार मैं आपको इसमें भी बता दूं, देखो इसको देखो आप एक बार ग्लोब को बढ़िया ढंग से, ये देखो ये कैसा है, ये 0 डिग्री का है। कौन सी वृत्त, कौन सी है रेखा, विषुवत रेखा है। कौन सी रेखा है, विषुवत रेखा है, जो कौन से कौन डिग्री कौन बनाती है, 0 डिग्री का। अब ये जो हिस्सा है ये तो उत्तर का है और ये जो हिस्सा है वो कौन सा है, दक्षिण का है। तो इसने 0 डिग्री का बना दिया तो यह कौन सा बनेगा भाई बताओ, 90 डिग्री का बनेगा। यहाँ कौन सा बताएगा, 90 डिग्री का बनेगा। और यहाँ जो 90 डिग्री का बन रहा है वो उत्तर दिशा में बन रहा है, और यहाँ कौन सी दिशा में बन रहा है, दक्षिण दिशा में बन रहा है। ये उत्तर दिशा है, वो सॉरी ये उत्तर दिशा है, ये दक्षिण दिशा है, ये पूरब दिशा है और ये कौन सी दिशा है, पश्चिम दिशा है। तो उत्तर ध्रुव और दक्षिण ध्रुव समझ गए होंगे, ऊपर है जो उत्तर है, नीचे है जो दक्षिण है, और दोनों ही नब्बे नब्बे डिग्री के कोण बनाता है, इसलिए ऊपर वाले को उत्तरी अक्षांश कहते हैं, नीचे वाले को क्या कहते हैं, दक्षिणी अक्षांश कहते हैं। चले भाई अगले प्रश्न पर हम चलते हैं।
पेज नंबर तीन आप निकाल लीजिए। देखो अब इसमें बताया है उत्तरी गोलार्ध, नहीं उत्तरी गोलार्ध, उत्तरी गोलार्ध में कर्क रेखा साढ़े तेईस डिग्री पर है। कितने डिग्री पर है? साढ़े तेईस डिग्री का कोण बनाती है कर्क रेखा। और दक्षिणी गोलार्ध में मकर रेखा साढ़े तेईस, जैसा मैंने भी उत्तर और दक्षिण बताया कि उत्तर में नब्बे डिग्री कोण भी आता है, नीचे भी दक्षिण में भी नब्बे डिग्री कोण आता है। ऐसे ही सेम जैसे हम विषुवत वृत्त से ऊपर जाएंगे साढ़े तेईस डिग्री तो उस रेखा, एक रेखा आएगी वहाँ, उस रेखा का नाम क्या है भाई? कर्क रेखा है। और जैसे नीचे जाएंगे साढ़े तेईस डिग्री दक्षिण अक्षांश में तो वो कौन सी रेखा कहलाएगी? मकर रेखा कहलाएगी। मैं आपको बता दूं, जैसे मैं आपको यहाँ पर एक चित्र बना के बताता हूँ ग्लोब, जैसे ये है, ये जीरो डिग्री हो गया। अब जैसे ही ये तो उत्तर दिशा है, ये कौन सी दिशा है? दक्षिण दिशा है। जैसे इससे ऊपर जाएंगे तो ये यहाँ पर एक आएगी, वो कौन सी डिग्री पर आएगा? साढ़े तेईस डिग्री। ये जो है ऊपर, ये तो कौन सी रेखा कहलाएगी? कर्क रेखा कहलाएगी। कौन सी कहलाएगी? कर्क रेखा। अब लेकिन जैसे दक्षिण में आएंगे इस जगह पर तो यहाँ पर भी कौन सी डिग्री कोण बनेगा? साढ़े तेईस का ही बनेगा। लेकिन ये रेखा कौन सी कहलाएगी? मकर रेखा कहलाएगी। बस ये जो बिंदु है इसी प्रकार कह रहा है। आगे ये कह रहा है कि विषुवत रेखा विषुवत वृत्त के साढ़े छियासठ डिग्री उत्तर में और साढ़े छियासठ डिग्री दक्षिण में बनाती है। कौन सी रेखा? विषुवत वृत्त और विषुवत रेखा। अब देखो यहाँ पर जैसे साढ़े तेईस के बाद में यहाँ जाएंगे तो ये कौन सा जाएगा? साढ़े छियासठ जाएगा। ऐसे यहाँ जाएंगे तो ये भी कौन सा जाएगा? साढ़े छियासठ जाएगा। तो सेम स्थिति है, बस अक्षांशों का अंतर है। ये उत्तरी अक्षांश है और ये दक्षिण अक्षांश है। साढ़े तेईस डिग्री, साढ़े छियासठ डिग्री और यहाँ पर कौन सा डिग्री? नब्बे डिग्री। ऐसे यहाँ पर कौन सा डिग्री? साढ़े तेईस, साढ़े छियासठ, नब्बे, सेम है बिल्कुल, कोई दिक्कत नहीं है। बीच में कौन सा है? जीरो डिग्री है। ठीक, इतना आपको समझ में आ गया होगा। एक बार इसको मैं बढ़िया साफ कर देता हूँ। ठीक है, चलिए आगे चलते अपन। पृथ्वी के ताप कटिबंध, पृथ्वी के ताप कटिबंधों के बारे में चर्चा करेंगे। देखो कर्क रेखा एवं मकर रेखा के बीच के सभी अक्षांशों पर सूर्य वर्ष में एक बार दोपहर में सिर के ठीक ऊपर होता है। तो सिर के ऊपर ठीक एक बार सूर्य कब आता है? एक ही बार आता है। इसलिए इस क्षेत्र में सबसे अधिक ऊष्मा प्राप्त होती है। भाई जहाँ पर सूर्य की किरणें तेजी से पड़ेंगी, सीधी पड़ेंगी, तो वहाँ निश्चित ऊष्मा ज़्यादा होगी, गर्मी ज़्यादा होगी वहाँ। इसलिए इसे क्या कहा जाता है? उष्ण कटिबंध कहा जाता है। क्या कहा जाता है? उष्ण कटिबंध कहा जाता है। जैसे मैंने ये चित्र बनाया यहाँ पर, अब यहाँ ये जीरो डिग्री का अक्षांश का रेखा है और ये सूर्य चमक रहा है, यहाँ पर ये सूर्य है और ये सूर्य चमक रहा है। अब सूर्य की सीधी रेखाएं किस पर होंगी? इसी रेखा पर तो होंगी। तो ये जो इस, ये जो एरिया है, ये, ये कैसा एरिया कहलाएगा? उष्ण कटिबंध कहलाएगा। अर्थात यहाँ सूर्य की किरणें कैसी पड़ रही हैं? बिल्कुल सीधी पड़ रही हैं। सूर्य की किरणें बिल्कुल सीधी पड़ रही है, इसलिए यहाँ पर क्या पड़ेगी भाई? गर्मी पड़ेगी। अर्थात सबसे ज़्यादा यहाँ पर क्या होगी? ऊष्मा होगी। भाई आपको समझ में आ रहा है तो क्लास को लाइक ज़रूर करें और अपने साथियों को ज़रूर बताएं कि क्लास चल रही है रेगुलर, आप ज़रूर क्लास को अटेंड करें। चलो भाई आगे देखें।
कर्क रेखा तथा मकर रेखा के बाद किसी भी अक्षांश पर दोपहर पर सूर्य कभी भी सिर के ऊपर नहीं आता। दोपहर का सूर्य कभी भी दोबारा सिर पर नहीं आता, केवल एक ही बार आएगा। ध्रुव की तरफ सूर्य किरणें तिरछी होती हैं। ध्रुव कहाँ है? एक तो यहाँ है और एक यहाँ है। ये पृथ्वी है तो यही तो ध्रुव, ये उत्तर ध्रुव है और ये दक्षिण ध्रुव है। सूर्य यहाँ से चमक रहा है तो यहाँ पर किरणें कैसी पड़ेंगी? दोनों तरफ तिरछी पड़ेंगी, इसलिए ध्रुवों पर क्या पड़ती है? वही ठंड पड़ती है, अर्थात यहाँ पर क्या जमती है? बर्फ जम जाती है, क्योंकि सीधे किरणें तो यहाँ पड़ती हैं सूर्य की, इसलिए यहाँ गर्मी पड़ेंगी, लेकिन यहाँ पर कैसी किरणें पड़ती है? तिरछी किरणें पड़ती हैं, इसलिए इस जगह क्या है? बर्फ जमती है, इसलिए यहाँ पर बिल्कुल ठंड रहती है। इस प्रकार उत्तरी ध्रुव, उत्तरी गोलार्ध में कर्क रेखा एवं उत्तरी ध्रुव दक्षिण गोलार्ध में मकर रेखा और दक्षिण ध्रुव वृत्त के बीच वाले क्षेत्र को शीतोष्ण, और इस स्थान को यहाँ पर गर्मी, यहाँ पर बिल्कुल बहुत ज़्यादा ठंड, यहाँ पर बहुत ज़्यादा गर्मी, और इस बीच का स्थान है वो क्या कहलाएगा? शीतोष्ण कटिबंध कहलाएगा। कौन सा स्थान कहलाएगा? शीतोष्ण कटिबंध कहलाएगा। आगे देखें, उत्तरी गोलार्ध में उत्तर ध्रुव वृत्त एवं उत्तरी ध्रुव तथा दक्षिणी गोलार्ध में दक्षिण ध्रुव वृत्त दक्षिण ध्रुव के बीच के क्षेत्र ठंड बहुत तेज होती है। होनी है क्योंकि वहाँ सूर्य किरणें कैसी पड़ रही हैं? बिल्कुल तिरछी पड़ रही हैं। यहाँ सूर्य की क्षितिज से ज़्यादा ऊपर नहीं आता, इसलिए ये शीत कटिबंध कहलाते हैं। चलो भाई आगे देखें, देशांतर क्या है। अब तक हमने चर्चा की केवल और केवल किसकी? अक्षांशों की चर्चा की। अब चर्चा करेंगे कि देशांतर किसे कहते हैं। देखो, किसी स्थान की स्थिति को बताने के लिए उस स्थान के अक्षांश के अतिरिक्त कुछ और जानकारियाँ की आवश्यकता भी होती है। आप देख सकते हैं कि प्रशांत महासागर में स्थित टोंगा द्वीप, कौन सा द्वीप भाई? टोंगा द्वीप। हिंद महासागर में स्थित कौन सा द्वीप? मॉरिशस द्वीप। तो पूछा जा सकता है टोंगा द्वीप कहाँ पर है? प्रशांत महासागर में। पूछा जा सकता है मॉरिशस द्वीप कहाँ पर है? हिंद महासागर में है। एक ही अक्षांश तथा बीस डिग्री दक्षिण अक्षांश पर स्थित है। कौन से अक्षांश पर स्थित है? बीस डिग्री दक्षिण अक्षांश पर स्थित है। उनकी सही स्थिति जानने के लिए यह पता करना होगा कि क्या पता करना होगा कि उत्तरी ध्रुव को दक्षिण ध्रुव से जोड़ने वाली संदर्भ रेखा से पूर्व या पश्चिम की ओर इन स्थानों को दूरी कितनी है। इन संदर्भ रेखाओं को देशांतरीय या यामोत्तर, इनका दूसरा नाम भी क्या है? देशांतर या यामोत्तर रेखाएं कहते हैं। ठीक, ये आपको दिखाई दे रही है इस तरह से। अभी तक हमने पढ़ा था यूँ, अब देखें अपन ने कैसे पढ़ रहे हैं, इस तरह से अपन पढ़ रहे हैं, इस तरह से बनता है ग्लोब, है ना। आगे के पेज पर देखें, चलो पेज नंबर चार पर चलते हैं। देखो कहते हैं कि उनके बीच की दूरी को देशांतर के अंशों को मापा जाता है। प्रत्येक अंश को मिनट में, मिनट को सेकंड में विभाजित किया जाता है। प्रत्येक अंश को मिनट में और मिनट को इसमें विभाजित होती है, सेकंड विभाजित होती है। ये, ये अर्धवृत्त कैसे वृत्त भाई, ये कैसे वृत्त होते हैं? ये अर्धवृत्त होते हैं। कैसे वृत्त होते हैं? अर्धवृत्त। उनके बीच की दूरी ध्रुवों की तरफ बढ़ने पर घटती जाती है, ध्रुवों पर शून्य हो जाती है, जहाँ सभी देशांतरीय यामोत्तर आपस में मिलती हैं। आगे अक्षांश समानांतर रेखाओं से भिन्न सभी देशांतरीय यामोत्तरों की लंबाई समान होती है, इसलिए इन्हें सिर्फ मुख्य संख्याओं में व्यक्त करना कठिन था। तब सभी देशों ने निश्चय किया कि ग्रीनविच, जहां ब्रिटिश राजकीय वेधशाला स्थित है, कौन सी वेधशाला भाई? ब्रिटिश राजकीय वेधशाला स्थित है, से गुजरने वाली यामोत्तर से पूर्व और पश्चिम की ओर गिनती शुरू की जाए। इस यामोत्तर को प्रमुख यामोत्तर कहते हैं। कौन सी प्रमुख कहते हैं? प्रमुख यामोत्तर कहते हैं। इसका मापन जीरो डिग्री देशांतर है, जहाँ से हम 180 डिग्री पूर्व 180 पश्चिम तक गणना करते हैं। अर्थात यहाँ पर बात हो रही है कि समय का निर्धारण कैसे किया गया, उसकी पूरी चर्चा इसमें बताई जा रही है। मैं आप, आपको इसको लास्ट में कंक्लूजन बताऊंगा। एक बार इस अपन इसको, इसका जो भाषा है इसको अपन पढ़ लें एक बार, फिर मैं आपको सिंपल भाषा बताऊंगा। प्रमुख यामोत्तर 180 डिग्री यामोत्तर मिलकर पृथ्वी को दो समान भागों में पूर्वी गोलार्ध और दक्षिणी गोलार्ध। देखो ये देखो ग्लोब आपको दिखाई दे रहा है सबको, ये जो बीच की रेखा है आपको ये, ये कौन सी है? देखो प्रमुख यामोत्तर है। कौन सी है? प्रमुख यामोत्तर। अब एक तो अपन ने ये वाली देखी थी, इसने उत्तर और दक्षिण में बांटा था पृथ्वी को, लेकिन ये जो वाली रेखा है ये वाली, ये किसे बांटती है? एक तो पूर्व को बांटती है, ये पूर्व है और ये पश्चिम है, अर्थात यहाँ पूर्व और पश्चिम में दो भागों में बांट दिया। और इसके समानांतर ये देखो कैसी रेखाएं हैं, अर्धवृत्ताकार इसकी ये रेखाएं हैं। इनके माध्यम से भाई आप किसका निर्धारण करते हैं? समय का निर्धारण करते हैं। यही इसमें बताया गया है कि ये जो रेखा है यामोत्तर रेखा, ये अर्धवृत्ताकार में होती है। इनकी सभी रेखाएं कैसी होती हैं? अर्धवृत्ताकार में होती हैं। इनके माध्यम से समय का निर्धारण किया, किया, किया जाता है। कैसे किया जाता है इसकी चर्चा देखो अपन अपने करते हैं। देखो इसलिए किसी स्थान के देशांतर के आगे पूर्व के लिए अक्षर पूर्व तथा पश्चिम के लिए अक्षर पश्चिम का उपयोग करते हैं। ये तो पे का और पू का मतलब क्या है, शॉर्ट में लिखा पू का मतलब पूरा, पे का मतलब पश्चिम है। यह जानना रोचक होगा कि 180 डिग्री पूर्व और 180 पश्चिम यामोत्तर एक ही रेखा पर स्थित है। अब ग्लोब पर अक्षांश रेखाओं एवं देशांतरीय यामोत्तरों के द्वारा बनी ग्रिड को देखो। अभी अपन ने देख लिया इसको अच्छी तरह से। अगर आपको किसी स्थान के अक्षांश देशांतर की सही जानकारी हो तो ग्लोब पर आप, ग्लोब पर आप उस स्थान का पता आसानी से लगा सकते हैं। उदाहरण के लिए असम में धुबरी, असम में एक स्थान है धुबरी, जहाँ 26 डिग्री उत्तरी और 90 डिग्री पूर्वी देशांतर पर स्थित है। अब उस बिंदु को देखें जहाँ ये दोनों रेखाएं एक दूसरे को काटती हैं, यह बिंदु धुबरी का सही स्थित होगा। अर्थात ये डिग्रियों के हिसाब से जो देशांतर रेखाएं हैं इनके हिसाब से अपन ये पता चला सकते हैं कि कौन सा स्थान किस डिग्री पर है, किस इस डिग्री पर नहीं है। अर्थात एक्चुअल पोजीशन अपन इनके माध्यम से पता चल चला सकते हैं। यहाँ पर एक धुबरी के माध्यम से उदाहरण दिया गया है। देखो इसको समझाने के लिए कागज़ पर समान दूरी वाली क्षैतिज ऊर्ध्वाकार रेखाएं खींचिए। कैसी? ऊर्ध्वाकार, जैसे अपन ने ये देशांतर खींच रखी है।
ऊर्ध्वाकार रेखाओं की संख्या एक दो तीन चार से क्षैतिज रेखाओं को क ख ग से अक्षरों से व्यक्त करें। जिन बिंदुओं पर ये ऊर्ध्वाकार और क्षैतिज रेखाएं एक दूसरे को काटती है वह कुछ छोटे वृत्त खींचिए। इन छोटे वृत्तों को ए बी सी डी, अर्थात ये कह रहा है कि आप ऐसे खींचिए, एक गोल बना लीजिए, एक तो ऐसे रेखा खींचिए, है ना, यूँ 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 और ऐसे ऐसे, और एक यूँ खींचिए इस तरह से, है ना, तो ये ग्लोब बन जाएगा। और जहाँ पर ये रेखाएं इस जगह, जैसे मान लीजिए काटती हैं, एक छोटा वृत्त बनाए, यहाँ काटती है छोटा वृत्त बनाए, यहाँ काटती है छोटा वृत्त बनाए, यहाँ काटती है छोटा वृत्त बनाए, इस तरह की बातें कहने के लिए हमसे कर रहा है कि अपन इसको घर पर भी कर सकते हैं। देखो मान लीजिए ऊर्ध्वाकार रेखाएं पूर्व देशांतर, क्षैतिज रेखाएं उत्तरी अक्षांश को व्यक्त करती है। तो अगले पेज पर हमें चलना पड़ेगा। देखो भाई अगले पेज पर एक बड़ा सा मैप हमें दिखाया गया है। इस मैप को मैं आपको समझा देता हूँ, एक बार आप इसको इस प्रकार से कर लीजिए। ये देखो, ये आपको समय क्षेत्र के बारे में बताया है। यहाँ आपको स्थिति बता रखी है। देखो प्रशांत महासागर कहाँ पर है, हिंद महासागर कहाँ पर है, अटलांटिक महासागर कहाँ पर है, प्रशांत महासागर कहाँ पर है। ये तो प्रत्येक जो देश है उनकी स्थिति बता रखी है कि कौन सा देश किस अक्षांश पर पड़ता है, किस डिग्री पर पड़ता है, इनके बारे में विस्तृत चर्चा इस मैप में की गई है। जो हमें तो केवल इतना ध्यान रखना है कि अक्षांश रेखाएं क्या हैं और देशांतर रेखाएं क्या हैं। ठीक है भाई, अगले पेज पर अपन चलते हैं। छठा नंबर का पेज आप निकाल लीजिए अपनी पुस्तक में, ये लीजिए, यहाँ तक की बात अपन ने कर ली। अब देखो देशांतर और समय, देशांतरों के माध्यम से समय का निर्धारण कैसे किया जाता है, ये महत्वपूर्ण है। ये देखो भाई, मैंने भी आपको बताया था ना इस तरह से बताकर, ये इन्होंने बताया। देखो समय को मापने का सबसे अच्छा साधन पृथ्वी, चंद्रमा, ग्रहों की गति है। सबसे अच्छा साधन क्या है? पृथ्वी, चंद्रमा, ग्रहों की स्थिति या गति ही उनका समय को माप सकती है। सूर्योदय सूर्यास्त प्रतिदिन होता है, अतः स्वाभाविक स्वाभाविक ही ये पूरे विश्व में समय निर्धारण का सबसे अच्छा साधन है। स्थानीय समय का अनुमान सूर्य के द्वारा बनने वाली परछाई से लगाया जा सकता है, जो दोपहर में सबसे छोटी, सूर्योदय तथा सूर्य के, के समय लंबी होती है। दोपहर में सबसे छोटी बनती है परछाई, क्योंकि सूर्य हमारे कहाँ पर होता है? बिल्कुल सिर पर होता है, इसलिए छोटी परछाई बनेगी। लेकिन जैसे सूर्योदय सूर्यास्त होगा हमारी परछाई ज़्यादा बड़ी बनने लगेगी, क्योंकि उसकी जो किरणें हैं वो तिरछी पड़ रही हैं। ग्रीन ग्रीनविच पर स्थित प्रमुख ग्रीनविच पर स्थित प्रमुख यामोत्तर पर सूर्य जिस समय आकाश के समय ऊंचे बिंदु पर होगा, उस समय यामोत्तर पर स्थित सभी स्थानों पर दोपहर होगी। चूँकि पृथ्वी के पश्चिम से पूर्व की ओर चक्कर लगाती है, अतः वे स्थान जो ग्रीनविच के पूर्व में है उनका समय ग्रीनविच समय से आगे होगा तथा जो पश्चिम में है उनका समय पीछे पीछे होगा। अर्थात पूर्व, देखो यहाँ आप समझें, पृथ्वी पश्चिम से पूर्व की ओर चक्कर लगाती है। सबसे महत्वपूर्ण बात तो ये निकल कर आ रही है, पृथ्वी किस ओर किस दिशा में चक्कर लगाती है? पश्चिम से पूर्व की ओर पृथ्वी चक्कर लगाती है।
अतः वे स्थान जो ग्रीनविच के पूर्व में है, ग्रीनविच के कहाँ पर है, पूर्व में, उनका समय ग्रीनविच के समय से आगे होगा। पूर्व वाला जो स्थान है वो कैसे होगा, आगे उसका समय चलेगा, जबकि पश्चिम में है वो कैसा स्थान, उसका समय कैसे चलेगा, पीछे चलेगा। समय के अंतर की दर की गणना निम्नलिखित विधि से की जा सकती है। पृथ्वी लगभग 24 घंटे में अपने अक्ष पर 360 डिग्री घूम जाती है। कितने डिग्री घूमती है वही पृथ्वी 24 घंटे में अपने अपने अक्ष पर 360 डिग्री घूमती है। ये भी ध्यान रखना है, अपने अक्ष पर कितनी डिग्री घूमती है, 360 डिग्री घूम जाती है। अर्थात वह एक घंटे में 15 डिग्री, एक घंटे में कितनी डिग्री, 15 डिग्री, 4 मिनट में कितनी डिग्री घूमती है, 1 डिग्री। पूरा यहाँ एनालिसिस दिया है। इस प्रकार जब ग्रीनविच में दोपहर 12 बजते हैं तो ग्रीनविच से 15 डिग्री पूर्व में, कहाँ पर, पूर्व में, पूर्व में जाएंगे तो समय बढ़ेगा, पूर्व में समय पंद्रह इंटू चार अर्थात साठ मिनट, अर्थात ग्रीनविच के समय से एक घंटा आगे, अर्थात वहाँ दोपहर एक बजे होगा। क्योंकि आपको पता है, क्योंकि पंद्रह जो एक घंटे में कितनी डिग्री घूमती है, पंद्रह डिग्री घूमती है, तो यहाँ पंद्रह डिग्री पूर्व में अगर समय होगा तो सीधा सीधा एक घंटे का प्रभाव पड़ेगा कि नहीं पड़ेगा, पड़ेगा ना। तो यहाँ पर सीधा सीधा जो पूर्व में जाएंगे तो कितना आगे निकल जाएगा, एक घंटे का आगे समय निकल जाएगा। लेकिन ग्रीनविच से पंद्रह डिग्री पश्चिम का समय ग्रीनविच समय से एक घंटा पीछे होगा। यहाँ सुबह के ग्यारह बजे होंगे, जब ग्रीनविच पर दोपहर बारह बजे होंगे, उस समय एक सौ अस्सी डिग्री पर मध्यरात्रि होगी। ये आपको समझना है कि पूर्व में जाएंगे तो समय बढ़ेगा, जबकि पश्चिम में जाएंगे तो समय घटेगा। समय किस अनुसार से घटेगा वो मैंने आपको बता दिया कि समय एक घंटे में कितना डिग्री, पंद्रह डिग्री, ठीक। किसी भी स्थान पर जब सूर्य आकाश में अपने उच्चतम बिंदु पर होता है, दोपहर में उस समय घड़ी में दिन के बारह बजते हैं। कितने बजते हैं भाई? आकाश में अपने उच्चतम अर्थात सबसे ऊंचे स्थान पर होता है, उस समय घड़ी में कितने बजते हैं, बारह बजते हैं। इस प्रकार घड़ी के द्वारा दिखाया गया समय उस स्थान का स्थानीय समय होगा। आप देख रहे हैं कि दिए गए देशांतर यामोत्तर में सभी स्थानों का स्थानीय समय समय समान है। आगे देखो भाई, हर मानक समय क्यों मानते हैं, अलग अलग यामोत्तर पर स्थित स्थानों के समय में अंतर, इसकी चर्चा करते हैं अगले पृष्ठ पर। भाई आपको क्लास पसंद आ रही है तो क्लास को लाइक ज़रूर करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब भी करें। आप बढ़िया तरीके से देख सकते हैं ये भारत का नक्शा है और ये यामोत्तर रेखाओं के बारे में यहाँ बताया गया है कि भारत किस स्थिति पे है। देखो भाई, उदाहरण के लिए बहुत से देशांतरों से होकर गुजरने वाली रेलगाड़ियों के लिए समय सारणी तैयार करना कठिन होगा, क्योंकि जो ट्रेन है वो तो एक देशांतर से दूसरे देशांतर में जाती है, तो वहाँ समय का निर्धारण कैसे करें, क्योंकि देशांतरों में समय का परिवर्तन होता है वहाँ। तो, तो भारत में गुजरात के द्वारका और असम में डिब्रूगढ़ के स्थानीय समय में लगभग एक घंटा पैंतालीस मिनट का अंतर है। कितने अंतर है भैया? पौने दो घंटे का अंतर है, एक घंटा पैंतालीस मिनट का अंतर है। इसलिए यह आवश्यक है कि देश के मध्य भाग से होकर गुजरने वाली किसी यामोत्तर के स्थानीय समय को देश का मानक समय माना जाए। इस यामोत्तर रेखा के स्थानीय समय को पूरे देश का मानक समय माना जाता है। भारत में साढ़े बयासी पूर्वी को मानक यामोत्तर माना जाता है। ये आपको ध्यान रखना है, भारत में साढ़े बयासी पूर्वी को क्या माना जाता है, मानक समय माना जाता है।
इस यामोत्तर के स्थानीय समय को, इस यामोत्तर स्थानीय समय पूरे देश का मानक समय माना जाता है। इसे भारतीय मानक समय के नाम से जाना जाता है। तो किस, कौन निर्धारित करता है? साढ़े बयासी डिग्री पूर्वी देशांतर इस चीज़ को निर्धारित करता है कि भारत का जो समय है वो सभी जगह एक जैसा ही माना जाएगा। इस तरह से, इस तरह को, इसको जो निश्चित करता है वो कौन से करता है? साढ़े बयासी डिग्री पूर्वी देशांतर। कबीर भोपाल के निकट एक छोटे से नगर में रहता है। वह अपने मित्र आलोक से कहता है कि वे लोग आज रात्रि में नहीं सो पाएंगे। भारत व इंग्लैंड के बीच एक क्रिकेट मैच लंदन में दो बजे अपराह्न शुरू होगा। कितने बजे शुरू हो रहा है भाई? दो बजे शुरू हो रहा है। अर्थात भारत के समय अनुसार मैच शाम साढ़े सात बजे होगा। वहाँ के दो बज रहे हैं, भारत में कितने बज रहे हैं? साढ़े सात बज रहे हैं। देर रात्रि में समाप्त होगा। क्या आप जानते हैं कि भारत एवं इंग्लैंड के बीच समय में क्या अंतर है? तो आप बता सकते हैं इसको आराम से। देखो, भारत ग्रीनविच के पूर्व साढ़े बयासी पूर्व में स्थित है। यहाँ का समय ग्रीनविच समय साढ़े पाँच साढ़े पाँच घंटे आगे, अर्थात पाँच घंटा तीस मिनट आगे कहाँ से? ग्रीनविच के समय से। इसलिए जब लंदन में दो बजे होंगे तो शाम के साढ़े सात कहाँ पर बजेंगे? इंडिया में बजेंगे। तो आपको ध्यान रखना है, साढ़े पाँच घंटे आगे का समय चलता है भारत में ग्रीनविच रेखा से। कुछ देशों में दे, कुछ देशों का देशांतर विस्तार अधिक होता है, जिसके कारण वहाँ एक से अधिक मानक समय अपनाए गए। उदाहरण के लिए रूस से रूस में ग्यारह मानक समयों को अपनाया गया है। पृथ्वी को एक एक घंटे चौबीस समय क्षेत्रों में बांटा गया है। इस प्रकार प्रत्येक समय क्षेत्र में पंद्रह डिग्री देशांतर तक क्षेत्र को घेरता है। अब ये हमारे अभ्यास प्रश्न आ गए, इनकी भी मैं आपको क्लास डालूंगा। इन प्रश्नों का आंसर हम कैसे दें, इसके लिए भी आप हमारे क्लास को देख सकते हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। तो आज हमने देखा अक्षांश और देशांतर रेखाएं क्या हैं, इनके बारे में आज हमने विस्तृत रूप से चर्चा की है। कल पहले पार्ट को पढ़ा था हमने, आज दूसरे पार्ट को कंप्लीट कर लिया है। ठीक है, तो अगर आपको क्लास पसंद आई तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you.